Hi friends, नमस्कार। आज है संडे और आज हम बात करेंगे अध्यात्म के विषय में। हर संडे को मैं आपके लिए लेके आता हूँ अध्यात्म के विषय। आज हम बात करेंगे दानवों के आराध्य देव शिव जी क्यों हैं, आखिर दानवों ने vishnu ji ki tapasya क्यों नहीं की, आखिर दानवों ने जितनी तपस्या शिव जी की की उतनी तपस्या ब्रह्मा जी की क्यों नहीं की। आज इस विषय में अपन बात करेंगे। शिव जी का दानवों के प्रति कोई विशेष लगाव नहीं था। शिव जी हमेशा दानवों और देवता को एक समान तराजू में तोलते थे। वो कभी अपने तराजू को पलड़ा कभी एक तरफ नहीं रखते थे। वो देवता और दानवों को दोनों हमेशा बराबर रखते थे। उनके लिए देवता और दानव दोनों समान भक्त थे। वो किसी भी भक्त के प्रति अपना भेदभाव नहीं रखते थे। इसका छोटा सा उदाहरण मैं आपको बताता हूं। शिव शिव पुराण में एक वृकासुर राक्षस था और वो शिव जी की भयंकर तपस्या करता है। जब नारद मुनि को पता चलता है कि अगर यह वृकासुर तपस्या कर रहा है और अगर वरदान मांगेगा तो सृष्टि के लिए विनाश कर सकता है और सृष्टि को नुकसान पहुंचा सकता है, तो नारद मुनि पहले ही शिव जी को आगाह करते हैं कि प्रभु वृकासुर को आप वरदान न दें। तो शिव जी भी ये जानते हैं कि वृकासुर नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन फिर भी शिव जी नारद को कहते हैं कि हे नारद मुनि, वृकासुर सिर्फ मेरे लिए एक भक्त है। वो न तो मेरे लिए दानव है, न देवता है, न कुछ, वो मेरे लिए सिर्फ भक्त है और भक्त मेरे लिए सिर्फ भक्त होता है। मैं मेरे भक्त में अच्छा या बुरा नहीं देखता हूं, भक्त मेरे लिए सिर्फ भक्त है। और शिव जी उसको वरदान देते हैं और वरदान देने के बाद उसका नाम पड़ता है भस्मासुर। और खुद शिव जी उस भस्मासुर से विपदा में पड़ जाते हैं और भगवान विष्णु जी शिव जी की मदद करते हैं। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि भगवान भोलेनाथ को पता होता है कि कोई विपत्ति आने वाली है, फिर भी वो अपने भक्त को कभी निराश नहीं करते। इसीलिए देवता, इसीलिए दानव हमेशा शिव जी की ही आराधना करते हैं। दानव जानते हैं कि शिव जी हमारा कभी अनिष्ट नहीं करेंगे। दानव जानते हैं कि शिव जी हमारे साथ कभी गलत नहीं करते और शिव जी को प्रसन्न करने के लिए ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती। ब्रह्मा जी को अगर आप ज़्यादा तपस्या करनी पड़ती है और शिव जी बहुत ही सीधे और साधे देवता हैं, वो बहुत ही जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। इसका एक और उदाहरण मैं आपको बताऊं, जब समुद्र मंथन होता है, देवता और दानवों की बार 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 लड़ाई होती है, तो इस लड़ाई को शांत करने के लिए शिव जी एक सलाह देते हैं देवता और दानवों को कि आप समुद्र मंथन करिए और इससे जो भी वस्तु निकले वो आप आधी आधी बांट लेना।
शिव जी चाहते थे कि देवताओं और दानवों की दुश्मनी हमेशा के लिए समाप्त हो जाए और ये हमेशा लड़ते नहीं रहे। वो जानते हैं कि देवता और दानव एक ही ऋषि के संतान थे। एक ही ऋषि के संतान होने के बाद भी वो रोज हर रोज और समय समय पर लड़ते रहते थे। तो शिव जी उनकी लड़ाई शांत करवाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने समुद्र मंथन का प्रस्ताव दिया और समुद्र मंथन का प्रस्ताव दिया और उसमें भी यही हुआ। जब समुद्र मंथन में सारी चीजें निकली, सब आधी आधी बांट ली, लेकिन जब अमृत निकला तो क्या हुआ, विष्णु जी भगवान ने सिर्फ देवताओं को ही अमृत पिला दिया। तो फिर वापस दानवों के साथ छल हुआ। तो ऐसी सारी घटना के कारण दानवों ने हमेशा विष्णु जी के ऊपर कभी विश्वास नहीं किया, हमेशा शिव जी के ऊपर ही विश्वास किया। शिव जी जो कहते थे दानव हमेशा मानते थे। इसीलिए देवता, इसीलिए दानव अपना आराध्य देव शिव जी को मानते हैं। अब रही बात कि दानवों ने विष्णु जी की पूजा क्यों नहीं की, विष्णु जी से वरदान क्यों नहीं मांगा, अधिकतर वरदान शिव जी से ही क्यों मांगे गए, इसका एक छोटा सा वृत्तांत है, उदाहरण है, और कुछ नहीं है। हमेशा देवताओं को पक्ष लिया है जी के लिए देवता हमेशा ऊपर रहे हैं, दानव हमेशा नीचे रहे हैं। हर वक्त हर जगह जगह पर दानवों से छल किया है। आप समुद्र मंथन में देख लीजिए, जब मोहिनी का रूप धारण करके आते हैं और दानवों के साथ छल करते हैं और वो जो अमृत होता है देवताओं को पिलाते हैं। वामन अवतार की कथा देख सकते हैं। महाराज बलि महाराज बलि के यहाँ छोटे से वामन देवता बन के जाते हैं और तीन पग धरती पूरी ब्रह्मांड को नाप लेते हैं तीन पग से, तो वहां पे भी छल करते हैं। आप रामायण महाभारत आप जगह जगह देख लीजिए, हमेशा विष्णु जी ने दानवों के साथ छल किया है। दानव हमेशा विष्णु जी को अपना सबसे बड़ा कट्टर शत्रु मानते हैं, इसीलिए दानव कभी भी विष्णु जी की पूजा नहीं करते। वो हमेशा अगर उन्होंने कोई वरदान मांगा है, कुछ भी किया है, तो हमेशा शिव जी से ही मांगा है और शिव जी को ही अपना आराध्य देव मानते हैं। इसी के साथ आज यही दोस्तों, मेरा वीडियो आपको पसंद आया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि मेरा आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे।